आप लोगों को आवाज़ और आ रही है ना ठीक से? उन्होंने सभी ने मुझे अब दिख रहा है सभी को और आवाज़ आ रही है? बारिश की वजह से थोड़ा इश्यू हो जाता है हमारा नेटवर्क प्रॉब्लम का। मुझे कमेंट में बताएं कि अब ठीक से आवाज़ आ रही है सभी को या अभी भी कट रही है। ठीक है, ठीक है। तो हमने क्लास 1 और क्लास 2 में हमने कुछ बेसिक डिज़ाइंस करी थी जो सभी ने बहुत अच्छी तरीके से बनाई। आज हम क्लास 3 में कुछ लीव्स बनाने वाले जिसको सभी लोगों को उसमें प्रॉब्लम आ रहा था। सभी लोगों को लीव्स में प्रॉब्लम आ रहा था, किसी से ठीक से बन नहीं रही थी, इसलिए आज मैंने क्लास 3 की वीडियो में मैंने वही लिया है जो किसी को नहीं आ रहा है, उसके पीछे हम ज़्यादा मेहनत करेंगे। जो चीज़ में आपको मेहंदी में कम नहीं पाएगा वो चीज़ मैं आपको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस कराऊंगी। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम कुछ ब्यूटीफुल लीव्स बनाने वाले हैं और जो भी आप लाइव आए हो सभी लोग आज की लाइव प्लीज़ एंड तक ज़रूर देखना, आप लोगों को काफ़ी मज़ा आएगा एंड तक, और मेरे वीडियो को लाइक भी कर देना। ठीक है, तो आज का हम लाइव स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको कुछ सिंपल लीव्स से स्टार्ट करूंगी, उसके बाद हम कुछ हैवी लीव्स करेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की लीव्स होती है। अभी जो ट्रेंड चल रहा है डिज़ाइनर मेहंदी का दुबई style में, अगर आप दुबई style लगाओगे तो उसमें सबसे ज़्यादा लीव्स का ही इस्तेमाल होता है, उसमें डिफरेंट टाइप्स की लीव्स का इस्तेमाल होता है। अगर आपको अच्छी अच्छी तरह की लीव्स आ जाएगी तो आप उस लीव्स का बहुत अच्छा यूज़ करके मेहंदी बहुत अच्छी तरह से आप उसकी एक मेहंदी बना सकते हो। ठीक है, तो आज के वीडियो में मैं सबसे पहले आपको सबसे इजी तरीके से बताती हूँ, सबसे इजी जो लीव्स है उससे हम स्टार्ट करेंगे। कैमरा थोड़ा जूम कर देती हूँ ताकि आपको क्लियर दिखे। ठीक है, सबसे पहले हम लीव्स के लिए हम लाइन ड्रॉ करेंगे। हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं करनी है, हमें थोड़ी सी क्रॉस लाइन ड्रॉ करनी है। देख रहे हो मैंने किस तरह से क्रॉस लाइन ड्रॉ की है। जो लोग भी प्रैक्टिस कर रहे हैं वो लोग मेरे साथ ही चालू रखना।
वालेकुम अस्सलाम सभी को। ठीक है, हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली है, कर्व्स लाइन थोड़ी हमें इसे ड्रॉ करनी है। उसके बाद हमने जो लीव्स सीखी थी, हमने फर्स्ट क्लास में मैंने आपको जो लीव्स बताई थी कि हमें डॉट करना है और उसे खींच लेना है, सभी को याद होगा कि मैंने वो लीव सिखाई थी। डॉट करना है, हमें कोन पे प्रेशर देना है, अंदर से मेहंदी निकालनी है। डॉट निकलने के बाद हमें कोन में से मेहंदी नहीं निकालनी, सिर्फ हमें हल्के हाथ से कोन को खींचना है। तो ये हमारी लीव्स की पत्ती है, वही पत्ती हम यहाँ पर आज यूज़ करेंगे। हम पहले इजी तरीके से इजी जो भी है वो हम यूज़ करेंगे, उसके बाद हम हार्ड लीव्स यूज़ करेंगे। देखिए इस तरह से पॉइंट किया और इसे खींच लेना है, पॉइंट किया उसे खींच लेना है, पॉइंट किया उसे खींच लेना है, पॉइंट किया उसे खींच लिया। इसी तरह से हम इस तरफ भी ऐसे ही करेंगे, पॉइंट करके खींच लेना है। इसी तरह से ये लीव्स बनाने काफ़ी लोगों से एक प्रॉब्लम हो जाती है, वो आप खास ध्यान रखिएगा कि हमसे ये प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जब हम लीव्स ड्रॉ करते हैं तो आप देख रहे हो मैंने किसी क्रॉस तरफ ऐसे मैंने लीव्स इस तरफ बनाई, ऊपर की तरफ आ रही है, देख रहे हो। नहीं तो काफ़ी लोगों से ये गलती हो जाती है, लीव्स सीधी सीधी से बनाते हैं, इस तरफ इस तरह, ऐसे सीधी सीधी सी नहीं बनानी हमें, ये तरीका गलत है। हमें किस तरह से बनानी है, ऊपर की ओर हमें ले जाना है। हमें जो लाइन डॉट करके जो लाइन खींचनी है वो ऊपर की ओर लेनी है। डॉट किया, हमें ऊपर की ओर लाइन खींचनी है इस तरह, ठीक है। ठीक है, यही style से हम यहाँ पर करेंगे। और लास्ट जब हम लीव्स ड्रॉ करते हैं तो उसमें हम एक पत्ती को खींच के और इसे सिर्फ ऐसे टर्न कर देना है, ठीक है। सभी को समझ आ रहा है ना? जन्नत अरब, एक काम कीजिए, आप एक बार फिर से आपका ऐप बंद करके फिर से ऑन कर लीजिए, क्योंकि बाकी सब लोगों को तो क्लियर आवाज़ आ रही है। एक्चुअली बारिश की वजह से सबके मोबाइल में नेटवर्क प्रॉब्लम होगा आज, ठीक है। यही लीव्स को हम डबल लाइन करके भी ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया, हमें क्रॉस लाइन ड्रॉ करनी है, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं करनी है। क्रॉस लाइन में लीव्स बहुत ही खूबसूरत सी लगती है। देखिए हमने डबल लाइन ड्रॉ कर ली। उसके बाद हमें यही लीव्स इस तरह से बनानी है। पॉइंट लिया और खींच लेना है। हम सिंगल लाइन में भी इसे ड्रॉ कर सकते हैं और डबल लाइन में भी हम इसे ड्रॉ कर सकते हैं।
अगर ये सब लीव्स आपको आ जाएगी तो इसके हिसाब से डिज़ाइन में जब बताऊंगी तब आपको बहुत ही इजी रहेगा, डिज़ाइन बनाने में बिल्कुल भी आपको हार्ड नहीं पड़ेगा। इसलिए आप ये सब बेसिक को पहले अच्छे से सीख लीजिए। ठीक है, ये लीव्स हमारी हो गई। इसके बाद मैं आपको दूसरी लीव्स बताती हूँ। हमें लाइन को क्रॉस में अगर आप इस तरफ करना चाहो, मैंने जिस तरह इसमें ड्रॉ की, इस तरफ करना चाहो तो भी लाइन ड्रॉ कर सकते हो, आप इस तरफ की करना चाहो तो भी कर सकते हो, आप कोई भी तरफ की डिज़ाइन लाइन ड्रॉ कर सकते हो। ठीक है, तो अब नेक्स्ट है जिसको सभी लास्ट वीडियो में सभी को प्रॉब्लम हुआ था। फर्स्ट वीडियो में मैंने जो फैंसी बेल्ट बताया था उसमें लीव्स में सभी को प्रॉब्लम हुआ था, इसलिए वो लीव्स आज मैं फिर से आपको बताऊंगी। इसमें आपको क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है, उसके बाद आपको डॉट रखना है और सिर्फ पॉइंट खींचना है। जैसे कि हमने ये बेसिक लीव बनाई है, इसका ही यूज़ करके हमें यहाँ पर बनाना है। सिर्फ इसमें हमें ऐड क्या करना है नया, सिर्फ हमने देखो नीचे ऐड छोटी सी लाइन ऐड की है, सिर्फ हमें इतना ही ऐड करना है। बाकी सेम टू सेम हमने यहाँ पर जो लीव बनाई है वही लीव बनानी है। सभी से क्यों बन नहीं रही थी पता नहीं, बहुत इजी लीव है। आप एक बार फिर से मैं अभी बता रही हूँ वही ट्रिक से आप फिर से ट्राई करना तो आप सभी से अच्छे से बनेगी। ठीक है, मैं बता रही हूँ, एक आपको प्रॉब्लम आए तो आप पहले एक तरफ से बना लीजिए, फिर आप दूसरी तरफ से बनाइए तो आपकी अच्छे से बनेगी। ठीक है, अब देखिए मैं आपको बता रही हूँ, छोटी सी लाइन ड्रॉ करनी है, डॉट करना है, फिर उसे खींच लेना है। छोटी सी लाइन लेनी है, डॉट करना है और इसे खींच लेना है। छोटी सी लाइन लेनी है, डॉट लेना है और इसे खींच लेना है। और लीव्स हमेशा ऊपर की तरफ ही आनी चाहिए, नीचे ढलती हुई नहीं आनी चाहिए। हमारी लीव्स ऊपर की तरफ ही जानी चाहिए। ठीक है, इसे डॉट किया और इसे खींच लिया, डॉट किया और इसे खींच लिया। ये जो जो भी लाइव है अभी प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए। आज का लाइव मेरा प्लीज़ एंड तक देखिएगा, एंड तक आपको बहुत मज़ा आएगा और आपको काफ़ी यूज़फुल रहेगा। आज की जो हम अलग अलग तरह की लीव्स ड्रॉ करने वाले हैं, सभी आर्टिस्ट के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। ठीक है, इसी तरह से हम यहाँ पर भी करेंगे। लाइन ली, ड्रॉ की, डॉट किया, उसे खींच लिया। लाइन करनी है, डॉट करना है, उसे खींच लेना है।
लाइन लेनी है, डॉट लेना है, ऐसे खींच लेना है। आप देख रहे हो मैं ऊपर की ओर तरफ ले रही हूँ, आपको नीचे की तरफ नहीं लेनी है, क्योंकि फर्स्ट डे की जिस जिसने भी मुझे प्रैक्टिस करके पिक्स भेजे सभी की यही गलती आई है, सभी ने स्ट्रेट ले लिया है, सभी ने <clears throat> V ऐसे ले लिया। स्ट्रेट लाइन में नहीं लेना है हमें, वी शेप में हम आपको वो ध्यान रखना है। आप देख रहे हो हमारी लीव्स वी शेप में जा रही है, हमें स्ट्रेट नहीं लेनी है, वी शेप में ही आपको लेनी है। ठीक है, तो लाइन ड्रॉ की, डॉट किया और उसे खींच लिया। इसी तरह सभी में हम ऐसे ही करेंगे, लाइन बना के डॉट लेके खींच लिया। हम जब ऊपर की ओर आते हैं तब हमारी डॉट थोड़े छोटे छोटे से करने हैं। ऊपर की ओर जब आएंगे तो हम जितनी छोटी लीव्स करेंगे वो ज़्यादा ब्यूटीफुल रहेगी। नीचे की ओर थोड़ी बड़ी सी लेनी है और ऊपर की ओर हमें थोड़ी छोटी सी करनी है। उससे भी छोटी लेंगे लास्ट में। उसके बाद लास्ट में हम इसे सिर्फ खींच लेंगे। ठीक है, सभी को समझ में आया ये लीव्स में? अगर किसी को समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपको फिर से बताऊंगी ये लीव्स। अगर किसी को नहीं समझ में आया तो मुझे फास्ट कमेंट करिए। ठीक है, उसके बाद लगता है किसी का कमेंट नहीं आया, इसका मतलब सभी को समझ में आ गया है। उसके बाद में इसी के ऊपर से हम कैसी लीव्स दूसरी बना सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। ये हमने लाइन बना ली है। लाइन में हम कोई भी शेप दे सकते हैं, सिर्फ स्ट्रेट शेप हमें नहीं देना है, हमें टर्न लेकर ही बनाने हैं। ठीक है, उसके बाद ये सिंपल सी पत्ती है, ये तो सभी को आएगी, सिर्फ हमें पॉइंट को खींचना है, ऐसे लेकर हमें इसे खींचना है। जैसे मैंने कल बताया था आपको क्लास 2 के वीडियो में कि ऊपर से प्रेशर देना है और धीरे धीरे नीचे लाना है कोन को। इसी तरह हम ये सिंपल सी लीव्स है, ये आपको आ जाएगी। देखिए इस तरह से पहले आपको एक तरफ की लीव्स ड्रॉ कर लेनी है, उसके बाद आपको दूसरी तरफ से। अब देखो यहाँ तक मैंने बनाई, अब उसके बाद मैं यहाँ से थोड़ी छोटी छोटी सी लीव्स बनाऊंगी। नीचे से हमें थोड़ी बड़ी लेनी है और ऊपर की तरफ हम जब आएंगे तब हमें लीव्स को छोटी छोटी से कर देनी है, तो वो लीव्स का गेटअप आपका ज़्यादा आएगा। ठीक है, जूम करके दिखाऊं, ठीक है। अब ओके है सैयदा ज़किया, मैंने थोड़ा सा जूम कर दिया था कि जिसको क्लियर नहीं दिख रहा है सबको क्लियर दिखे, ठीक है। उसके बाद हमारी नेक्स्ट लीव है, हमें लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद आप देखिए ये मैंने बेसिक लीव्स बनाई। अब यही बेसिक लीव्स के ऊपर यूज़ करके हमें दूसरी लीव्स बनानी है, ठीक है। ये बेसिक लीव्स हमने जो ड्रॉ की है पहले वो हमें ड्रॉ कर लेनी है। उसके बाद हमें जैसे मैंने डॉट में बताया आपको पॉइंट खींचना है, हमें इसी तरह ये लीव्स में भी हमें सिर्फ कोन से खींचना है, हमें अंदर से मेहंदी नहीं निकालनी है। सिर्फ ये लीव्स पे ही प्रेशर दे के नीचे की ओर लाना है और ऊपर से सिर्फ हल्के हाथ से खींच लेना है, अंदर से मेहंदी निकालनी नहीं है। इसी तरह से हम इस तरफ भी कर लेंगे। देखिए इस तरह ही ड्रॉ किया और इसे खींच लिया। इसी तरह से सभी लीव्स करने। अगर आपको हार्ड लगे तो आप सब में ऐसी बेसिक लीव्स ड्रॉ कर सकते हो ताकि आपको इजी रहे लीव्स बनाने में। सेम टू सेम आपको ये लीव्स ड्रॉ करनी है, ठीक है। अब ऊपर की ओर हम लीव्स को छोटी करते जाएंगे, जितनी ऊपर की ओर जाएंगे हम, हमारी लीव्स छोटी होती जाएगी। अब दिख रहा है सभी को ठीक से? अभी भी क्रॉस दिख रहा है, ठीक है, हो गया परफेक्ट। <laughs> सॉरी यार डिस्टर्बेंस हो गया आप लोगों को, थोड़ा कैमरे ने हमें परेशान कर दिया। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लीव हमारी है, हमें लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद ये सिंपल सी लीव्स है, ये आपको सभी को अच्छे से आएगी। इसी तरीके से एक एक आपको ड्रॉ करना है। ये मैं आपको पहले बताती हूँ रफ में कैसे करना है। ये हमने लाइन ड्रॉ की है। इसके बाद हमें सिंपल सी लीव्स बनानी है। सिर्फ इस तरफ से हमें इस तरफ से लाइन इस ये कर्व लेना है और यहाँ से ये कर्व्स में हमें ड्रॉ करना है। काफ़ी सबसे इजी लीव्स है ये भी, आपको हार्ड नहीं लगेगी। इसके बाद वाली लीव्स जो आएगी वो थोड़ी हार्ड होगी, वो आपको बनाने में थोड़ा डिफ़िकल्ट रहेगा। उसको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना वीडियो में देखकर। ठीक है, कैसे करना है, यहाँ से ली और यहाँ से टर्न करना है, फिर यहाँ से इसी तरह से हमें सभी लीव ऊपर की तरफ हम आएंगे तो हमारी लीव्स छोटी होती जाएगी। ऊपर की ओर हम जैसा आएंगे हमारा लीव्स छोटी होती जाएगी। हमें सभी लीव्स में इसी तरह से बनानी है। ठीक है, ऊपर की ओर एक बड़ी सी लीव्स बना देनी है। आप सभी को ठीक से दिख रहा है ना क्लियर? आप मुझे कमेंट करके बताते रहिए ताकि मुझे पता चले। ठीक है, अब दिख रहा है ना पूरा? ठीक है, अभी इस लीव्स को हमें फिल कर देना है। अभी भी सही से नहीं दिख रहा है, देखिए अब दिखेगा सभी को। ठीक है, अब ओके है। जब तक सभी को क्लियर दिखेगा नहीं तो समझ में नहीं आएगा फिर सभी को। ठीक है, ठीक है, आप लोगों का अब ये मैंने लीव्स ड्रॉ कर ली थी, ये आपने देख आप लोगों को दिखाई दी या नहीं दिया? मैं फिर से आपको दिखा दूँ, मैं फिर से बता देती हूँ, शायद आप लोगों को ठीक से दिखाई नहीं दी होगी।
देखिए ये मैंने लाइन ड्रॉ की है। उसके बाद आपको सिंपल सी लाइन ऐसे ड्रॉ करनी है। फिर इस तरफ से भी एक तरफ इस तरफ की लाइन लेनी है और एक तरफ इस तरफ की लाइन लेनी है। इसी तरह हमें ऊपर की और तरफ लीव्स ले जानी है। हमें क्रॉस वो ध्यान रखना है, स्ट्रेट नहीं होनी चाहिए। आपकी लीव्स हमेशा वी शेप में ही आनी चाहिए। आप कोई भी लीव्स बनाओ उसमें आपका शेप वी शेप में ही होनी चाहिए। अगर आप सीधी बनाओगे तो वो मज़ा नहीं आएगा आपको लीव्स, और इतनी अच्छी नहीं लगेगी वो लगने के बाद। <coughs> ठीक है, इसी तरह से हम ये लीव्स बनाएंगे। हम जैसे ऊपर की ओर आएंगे हमारी लीव्स छोटी होती जाएगी। हमें छोटी लीव्स बनानी है। देखिए ये हमारी छोटी छोटी सी लीव्स अब बनेगी। फिर ऊपर की ओर हमें एक बड़ी सी लीव्स बना देनी है। अब हमने जो लीव्स बनाई है ना, हमें इसे अब फील करना है। ठीक है, तो हम फील कैसे करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। एक लाइन हमें यहाँ से लेनी है और एक लाइन हमें यहाँ से लेनी है। उसके बाद ही हमें बीच का पोर्शन फील करना है। इसी तरह हम एक लाइन इस तरफ करेंगे और एक लाइन इस तरफ करेंगे। उसके बाद हम बीच का पोर्शन फील करेंगे। और ध्यान रखना है ऊपर की ओर हमें कॉर्नर कॉर्नर बनानी है। अगर आपकी कॉर्नर नहीं बन रही है तो आप हल्के हाथ से कौन से इसे थोड़ा सा खींच लीजिए तो आपकी कॉर्नर बन जाएगी। इसी तरह हमें सब फील करना है। ऐसे पहले हमें लाइन को फील करना है, उसके बाद ऊपर कॉर्नर बनानी है। अब यहाँ पर भी इस तरह से करेंगे। सबसे पहले हमारी जो लाइन ड्रॉ की है वो करके बीच का कर देंगे और ऊपर की ओर थोड़ी सी कॉर्नर बनानी है। इसी तरह हम सभी लीव्स में फील कर देंगे। अगर आपको डायरेक्ट फील करना कंफर्टेबल रहे तो आप इस तरह से डायरेक्ट फील भी करके पॉइंट ऐसा खींच सकते हो। अगर जिस किसी को नहीं पा रहा है, जो फर्स्ट टाइम लीव्स ड्रॉ करने वाला है, वो लोग यही style से कीजिए। इस तरफ से ड्रॉ कीजिए, फिर दूसरी ओर से करके उसे खींच लेना है। ठीक है, इस तरह से फिर हमें खींच लेना है।
सब छोटी छोटी लीव्स भी हम इस तरह से ही ड्रॉ करेंगे। फिर ऊपर की लीव्स हम ड्रॉ करें तब ध्यान रखना है, एक तरफ हमने ड्रॉ किया, फिर उसके बाद का पोर्शन ड्रॉ करना है, उसके बाद फिर थर्ड स्टेप। इस तरह थर्ड स्टेप में आप दोगे तो वो उसका शेप बहुत अच्छा आएगा और एकदम परफेक्ट शेप आएगा आपका। ठीक है, ये लीव्स हमने ड्रॉ कर ली। अब इसी तरह से हम थोड़ी डिफरेंट तरह से हम कैसे ये लीव्स बनानी है वो मैं आपको बताती हूँ। हमें सबसे पहले इस तरह से एक लीव्स ड्रॉ करनी है, फिर हमें उसके पास से ही इसे क्रॉस लाइन लेनी है और इस तरफ से स्ट्रेट लाइन देनी है। यहाँ से थोड़ी सी ऊपर की ओर देनी है लाइन और फिर यहाँ से थोड़ी स्ट्रेट देनी है। ठीक है, यहाँ से ऊपर की ओर देनी है और फिर स्ट्रेट। हम जैसे ऊपर की ओर आएंगे हमारी लाइन छोटी होती जाएगी। अब देख रहे हो एक तरफ मैंने थोड़ी सी टर्न करके लाइन दी और इधर की तरफ हमने बिल्कुल सिंपल सी लाइन दी है। देखिए इसी तरह से ऊपर की ओर आए तो हमें छोटी लीव्स बनानी है। इसी तरह हम यहाँ पर भी करेंगे। अब हमें इस तरफ ध्यान रखना है कि शेप हमें किस तरफ देना है, तो इस तरफ हमारा टर्न ये तरफ आएगा और स्ट्रेट भाग इस तरफ आएगा। हमें दूसरी लीव्स बनाए, हमें ध्यान रखना है तब ये तरीके से बनेगी दूसरी लीव्स। टर्न वाला भाग पहले आएगा और स्ट्रेट वाला बाद में आएगा। जैसे इस तरफ हम लीव्स में इस साइड पे लेते थे टर्न वाला और स्ट्रेट भाग हम इस तरफ लेते थे। इस लीव्स में हमें उल्टा कर देना है, उसका टर्न वाला जो हमारा स्टेप है हमें इस साइड लेना है और स्ट्रेट वाला स्टेप हमें इस साइड पे देना है। 5 वाली फिर से सिखाऊँ मैं, ठीक है मैं आपको बताती हूँ। 5 नंबर वाली और 6 नंबर वाली लीव्स में आप लोगों को कन्फ्यूजन है वो मैं आपको बता देती हूँ। पहले ये लीव्स अब कंप्लीट हो जाए उसके बाद मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, यहाँ पर थोड़ी क्रॉस लाइन लेनी है, उसके बाद स्ट्रेट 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 क्रॉस करके स्ट्रेट, और ऊपर की ओर से हमें इसे छोटी सी लीव्स बना देनी है। ठीक है, इसी फील हमें इसी तरह से करना है। अगर ये तरीका आपको नहीं पा रहा है तो आप इस तरह से भी करते हैं। 1 2, एक एक स्टेप में आप लाइन ड्रॉ करते जाइए और लीव्स को फील करते जाइए। देखिए इसे नहीं, 1 2 3, पर वो ध्यान रखना है आपको लास्ट में सभी लीव्स में आपको पॉइंट को खींचना है। ये लीव्स आप लोग मेरे साथ ही प्रैक्टिस करोगे तो ही समझ में आएगा। अगर अभी आप सीखना चाहते हो और बाद में प्रैक्टिस करना चाहते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप फिर से वीडियो को ऑन करके आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो आप अभी सीखना चाहते हो तो आप पहले सीख लीजिए, वीडियो लाइव वीडियो में क्लासेस में आप एक बार सीख लीजिए, उसके बाद प्रैक्टिस कर लेना। उनके लीव्स आप एक बार देखोगे कौन सी ट्रिक से ड्रॉ की है तो ही आपको समझ में आएगा। आप डायरेक्ट बनाने जाओगे तो आप बनाने कुछ जाओगे और बन जाएगा कुछ। इसलिए हमें आप लोगों को यही कहूँगी कि आप लोग वीडियो चालू करके ही प्रैक्टिस करना, ताकि किसी से गलती ना हो। अब पिक का स्क्रीनशॉट लेके भी ड्रॉ करोगे तो भी आपसे गलती हो जाएगी, आपको पता नहीं चलेगा कौन सी लीव्स में कौन से तरीके से हमें ड्रॉ करनी है। इसलिए आपको वीडियो he on करना पड़ेगा ताकि जो भी ट्रिक से मैंने सीखा है वो ट्रिक आपको समझ में आ जाए। ठीक है, ये हमारी लीव्स बन गई। ठीक है, अब हमारी नेक्स्ट लीव मैं बनाऊंगी। हाँ, पहले आपको ये लीव्स में तकलीफ़ है ना, तो मैं आपको यही बता देती हूँ ये हमें कैसे बनानी है। ये हमें डायरेक्ट तरीके से मैंने बनाई थी, रफ में बता देती हूँ पहले, थोड़ा जूम कर देती हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर दिखे। देखिए लाइन ड्रॉ की हमने। सबसे पहले मैं ये लीव्स के बारे में बताती हूँ। 5 नंबर की लीव्स में प्रॉब्लम थी, मुझे कमेंट में किसी ने बताया, ठीक है, ये हमें डायरेक्ट ड्रॉ करनी है, हमें प्रेशर देना है, हल्के से स्टार्ट करना है और उसके बाद हमें प्रेशर देकर पॉइंट को खींचना है ऊपर की ओर। हल्के से हमें पतली सी अंदर लाइन, जैसे हमने ये वाली लाइन जो बनाई थी, ये वाली थर्ड नंबर की हमने जो लीव ड्रॉ की थी उसमें आपने देखा हमने छोटी सी लाइन ड्रॉ की थी उसके बाद, पर इसमें हमें कोन को रोकना नहीं है, हमें डायरेक्ट लाइन को ड्रॉ करना है, फिर प्रेशर देना है, फिर उसे पत्ती को खींच लेना है। फिर हमें छोटी सी लाइन ड्रॉ करनी है, कोन को प्रेशर देना है और लीव्स को खींच लेना है। इसमें हमें हाथ को रोकना नहीं है, हमें डायरेक्ट ही बनानी है। डायरेक्ट बनाओगे तो ही ये लीव्स का शेप आएगा, वरना वो लीव्स का शेप चेंज हो जाएगा। देखो इस तरह से हल्के हल्के हाथों से प्रेशर देना है। अब ऊपर की ओर हम आएंगे तो हमारी लीव्स छोटी होती जाएगी। ठीक है, अब उसके बाद मैं आपको बताती हूँ, ये लीव्स के बारे में भी किसी को समझ में नहीं आया है तो मैं ये लीव्स भी आपको फिर से करके बताती हूँ। जैसे ये आपने लीव्स की, उसमें आपको मैंने बताया कि आपको लाइन बतानी नहीं है, डायरेक्ट ही आप वो बेस्ट लाइन बना, लाइन ड्रॉ करके हमें लीव्स को ऊपर की ओर खींचना है। ये लाइन ड्रॉ की और हमारी लीव्स ऊपर की ओर आएगी। फिर हमें उसके नीचे से ही लाइन खींचनी है और ऊपर, हमें वो ध्यान रखना है, लाइन हमें नीचे की ओर से लेनी है। इस तरह से लाइन खींचनी है और ऊपर की ओर से खींचना है। इसी तरह यहाँ पर भी लाइन थोड़ी सी लेके ऐसे खींचना है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट लीव की तरफ आते हैं। नेक्स्ट लीव है हमारी। सबसे पहले मैं सिंपल तरीके से आपको लीव्स बताऊंगी, उसके बाद वो तरीके से हम कौन सी कौन सी लीव्स ड्रॉ कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ।
सबसे पहले मैंने लाइन ड्रॉ की, उसके बाद देखना मैं सेकंड लाइन जो ड्रॉ कर रही हूँ नीचे से थोड़ा थिक लूँगी और ऊपर आते आते हमारी लाइन थोड़ी सी जॉइंट हो जाएगी पतली। आप देख रहे हो शेप मैंने किस तरह से ड्रॉ किया है। Syeda Zakia happy birthday tomorrow, <laughs> thank you so much advance में विश करने के लिए। जी हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट बात यही कल की मैं कहना चाहती हूँ कि कल का हमारा टाइमिंग 11 से 12 है, ठीक है। 1 घंटे की हमारी कल की क्लासेस है, 11 बजे का टाइमिंग है। कल क्लासेस को टाइमिंग 12 बजे का बताया था, बट थोड़ा चेंज रोज़ सिखाने वाली हूँ। काफ़ी लोगों की डिमांड थी कि हमें रोज़ सीखना है डिफरेंट टाइप के, इसलिए मैं रोज़ सिखाने वाली, इसलिए सभी लोग लाइव आ जाना 11 बजे, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारी लीव है, जैसे हमने ये लीव ड्रॉ की थी उसमें हमने ऐसी लीव्स हमें बनानी है सिंपल तरीके से, पर इसमें हमें ध्यान रखना है नीचे की ओर से इस तरह से स्ट्रेट ही बनानी है, बना के हमें हल्की सी अंदर लाइन देनी है। देखिए मैं किस तरह से कर रही हूँ, आप ध्यान से देखना। हमें हल्की सी अंदर लाइन देनी है। आप एक तरफ की पूरी लीव्स सब बना दीजिए, उसके बाद आप दूसरी तरफ की स्टार्ट करना, तो आपकी लीव्स अच्छे से बनेगी। ठीक है, जैसे ऊपर की तरफ आ रही है, आप लोग देख रहे हो मेरी लीव्स छोटी होती जा रही है, तो ऊपर की ओर हम जब भी ऐसे लीव्स हमारी छोटी बनानी है। रेशमा शेख दीदी मेरी स्कूल की ऑनलाइन क्लास होती है, तो आप कोई बात नहीं, आप क्लास के बाद देख लेना, वीडियो अपलोड हो ही जाता है हमारा। जैसे ही लाइव कंप्लीट होता है हमारा लाइव अपलोड हो जाता है, तो आप बाद में देख के उसे सीख लीजिएगा और प्रैक्टिस करके आप मुझे पिक सेंड कर देना, ताकि मुझे पता चले कौन कौन लाइव आया था और कौन कौन क्लास में अच्छे से सीख रहा है। इस तरह से हमें क्रॉस लाइन इस तरफ भी करनी है, लाइन को ऊपर की तरफ और हमें ऊपर की ओर छोटी लीव्स बनानी है और अंदर छोटी सी लाइन खींचनी है। ये भी लीव्स भी सबको बनाते आ जाएगी, ये भी इजी है लीव्स।
तंजीला सिरकर, कल हॉलीडे रखो, do enjoy. Ji enjoy. आप लोगों के साथ मैं वीडियो बनाऊँगी तो मुझे ऐसा ही लगता है मैं आप लोगों के साथ बर्थडे सेलिब्रेट करूँगी। आप लोगों के साथ भी तो बर्थडे सेलिब्रेट करना बनता है ना, तो फिर हॉलीडे रखूँगी तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगेगा। ठीक है, ये लीव्स हमारी बन गई। सेम टू सेम हमें लीव्स बना के हमें थोड़ा डिफरेंट वर्क करना है उसमें। Reshma Sheikh, happy birthday, thank you so much. Friday का टाइम हमारा वही रहेगा, 3 बजे का। नमाज के बाद का हमारा टाइम रहेगा 3 बजे का। ठीक है, इस तरह से सेम टू सेम हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब हमें इस तरह के से सब में हम लीव्स ड्रॉ कर लेंगे। पहले देखिए, लीव्स को थोड़ी खुली खुली से रखनी है, ज़्यादा पतली लीव्स नहीं बनानी है, थोड़ी अंदर स्पेस हो ऐसी लीव्स बनानी है हमें। ये वीडियो को सबने लाइक ना किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। ठीक है, इस तरह से ड्रॉ करके हमें डार्क करना है। किस तरह से देखिए, अब वो ध्यान रखना है, फर्स्ट लीव तो हमने ऐसे डार्क कर दी, अब सेकंड हमें कहाँ से स्टार्ट करना है। सेकंड हमें ये लीव्स की नीचे की ओर से स्टार्ट करके हमें ऊपर आके रुक जाना है। फिर सेम टू सेम हमें यहाँ से स्टार्ट करना, सभी लीव्स में हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ रुक जाएंगे, फिर यहाँ से स्टार्ट करना है और यहाँ आकर रुक जाना है। ठीक है, नीचे की तरफ से हमें फील करना है। देखिए मैं किस तरह से कर रही हूँ। अगर आप डायरेक्ट इस तरह से फील करोगे एक एक लीव्स को तो वो इतना अच्छा गेटअप नहीं देगा। अगर आप इस तरीके से करोगे तो फील बहुत अच्छा फील लगेगा। फ़ीज़ा सैयद, कोर्स का कोई फिक्स टाइमिंग नहीं है, जैसा मैंने कल भी बताया था, कल भी किसी ने क्वेश्चन किया था कि क्लास कितने दिन डे के है। हमारा कोई फिक्स डे का नहीं है। आप लोगों के लिए जो भी नया आता रहेगा वो मैं आपको सिखाती रहूँगी, इसलिए मैं अभी फिक्स डेज आपको नहीं बोल सकती। हमारी यूँ समझ लीजिए अनलिमिटेड क्लासेस <laughs> कोई फिक्स नहीं है, ना ही आपका 15 दिन का कोर्स है, ना ही आपका 1 महीने का कोर्स है। आपका एक क्लास हमारा अपना अनलिमिटेड है। <laughs> अब जहाँ तक क्लास करना चाहो तब तक सीख सकते हो फ्री ऑफ चार्ज में, ठीक है। सेम टू सेम हमें इस तरह से यहाँ भी ले, अगर नीचे की ओर से लेना चाहो तो नीचे की ओर से ले सकते हो, बट हमें वो ध्यान रखना है बाहर की तरफ की लीव हमें पहले यहाँ आके रुक जाना है। सेम टू सेम इसी तरीके से। अगर नीचे की ओर से आपको पता है तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है। जो भी आपको कंफर्टेबल लगे वो ट्रिक से आप कर सकते हो। ये हमारी लीव्स हो गई कंप्लीट। हम सिंपल लीव जब हमें बनानी हो तो हमें इस तरीके से बनानी है, अगर हमें फील वाली लीव बनानी है ये भी इस तरीके से बनानी है। ये लीव्स हम जब फिंगर में बनाते हैं तब बहुत ही प्यारी लगती है। अगर हम डिज़ाइनर कुछ पैटर्न बनाते हैं उसमें हम ये लीव्स ड्रॉ करते हैं तो बहुत प्यारी लगती है फिंगर में। और ये डिज़ाइनर पैटर्न में भी बीच में आप रोज़ का कुछ बंच ले लीजिए, उसके बाद ये लीव्स को दोनों साइड से आप ऐसे शेप दे के बनाओगे तो बहुत ही प्यारी लगती है। मैं आपको बताऊंगी हमारे जो बंचेस आएंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हमने जो भी बेसिक स्टेप्स किए वो सबको हम जॉइंट करके कैसे बंच बनाना है। और बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन हम आगे करने वाले हैं। आप लोग अच्छे से सीखते रहना रोज़ और प्रैक्टिस करते रहना ताकि आप लोग भी प्रोफेशनल आर्टिस्ट बन जाए। जिस जिसको भी प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनना है सब लोग जल्दी प्रोफेशनल आर्टिस्ट बन जाएंगे। उसके बाद हमारी नेक्स्ट लीव है, इसमें आपको क्या करना है, ये भी हम फिंगर में बना सकते हैं। जैसा हम ड्राइंग में पानी ड्रॉ करते हैं ना, वाटर, ऐसे ही हमें <laughs> लाइन ड्रॉ करनी है, ठीक है। ये कर लिया। उसके बाद हमें जहाँ जहाँ पे टर्न आ रहा है, आप देख रहे हो ये शेप जो आ रहा है ना, सी वाला स्टेप जो आ रहा है, देख रहे हो जहाँ वड़ांक आ रहा है वहाँ पर हमें लीव्स बनानी है। मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पहले रफ में या तो किसी से प्रॉब्लम ना हो जाए बनाने में। ठीक है, लीव्स हमें यहाँ पर बाहर की साइड नहीं बनानी है। लीव्स हमें ये देख रहे हो, ये साइड जो हमारी है, लीव्स हमें यहाँ बनानी है, इस तरफ अंदर की साइड हमें लीव्स बनानी है। ये सब लीव्स आपकी डिज़ाइन में बहुत ही यूज़ होने वाली है, इसलिए हम सब पूरा बेसिक अच्छे से आप सीख लोगे, उसके बाद ही मैं आपको हार्ड स्टेप स्टार्ट करूँगी, क्योंकि ये सब बेसिक आ जाएगा तो आप डिज़ाइन अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो, इसलिए बेसिक आप अच्छे से सीख लेना। ठीक है, इसके बाद हमारी नेक्स्ट लीव है। अब फेदर मैं आपको बताती हूँ लीव्स के ऊपर से हमें कैसे फेदर ड्रॉ करने हैं, वो भी डिज़ाइन में हम बनाते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। ठीक है, सबसे पहले तो Ashfiya Arab, very very happy birthday, thank you so much Ashfiya Arab. ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, आपको फेदर्स ड्रॉ करना है। पहले फेदर्स आपको किस तरह से करना है वो आप ध्यान से देखिएगा। हमें ऐसे शेडिंग करने हैं, ऊपर की ओर हमें शेडिंग लाना है, हल्के हल्के से लाइनिंग्स बोलो आप, शेड बोलो, जो भी बोलो, इसे हमें ऊपर की ओर लाना है। और हम ऊपर की हमने लीव्स बनाई, इसे नीचे की तरफ से हम थोड़ी बड़ी साइज़ लेते थे, ऊपर आते हम छोटी छोटी से बनाते थे। इसी तरह हमें फेदर में भी यही तरीके से, यही ट्रिक से करना है। नीचे की ओर से हमें थोड़ी बड़ी लेना है, ऊपर की ओर से हमें लीव शेप में फेदर्स को छोटे छोटे करते जाना है। और अब फेदर्स में शेडिंग किस तरह कर रही है वो आप ध्यान से देखना। ये मैं आपको फिर से रफ में बता देती हूँ। देखिए इस तरफ ही आपको शेडिंग, अब वो फर्स्ट शेडिंग मैं कर रही हूँ वो देखिए, मैंने स्ट्रेट लाइन नहीं ली है, मैंने थोड़ी सी क्रॉस ऊपर की ओर दे ली है। लाइनिंग आप देख रहे हो मैं ऊपर की ओर ले रही हूँ और अंदर से देख लिए टर्न लेके ऊपर की ओर शेड्स बना रही हूँ। और शेड्स आपको ऊपर आते आते छोटे कर देना। ये ऐसे करते करते हमें ऊपर सिर्फ लाइन खींचनी है।
देखिए अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपको ये शेडिंग हमारे बन जाएंगे, उसके बाद हमें इसके अंदर लीव ड्रॉ करनी है। वो लीव आपको कौन सी ड्रॉ करनी है पहले मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, वो लीव हमें कौन सी ड्रॉ करनी है इसके अंदर। ये हमारी लाइन ड्रॉ हो गई, ठीक है। देखिए इस तरह से शेप देना है आपको। फिर सेकंड स्टेप इसके अंदर से लाइन लेनी है, थर्ड स्टेप इसके ऐसे, और उसे ऊपर की तरफ लानी है। फिर यहाँ पर भी ऐसा स्टेप देना है। फिर अब एक एक स्टेप करके इसे करोगे तो ही ये लीव आपकी बनेगी। फिर बीच की ओर से हमें थोड़ा सा बढ़ा लेना है। देखिए फिर यहाँ भी हम ऐसे ड्रॉ करेंगे लाइन, फिर बीच की ओर से थोड़ी लाइन ड्रॉ करेंगे और थर्ड स्टेप हम थोड़ा टर्न ऊपर की ओर कर देंगे। Thank you so much Hina Khan. देखिए ये line first, second and third, और ऊपर की ओर हमें थोड़ा पॉइंट खींचना है। ये थोड़ी क्रॉस वाली लीव्स आएगी हमारी, स्ट्रेट लीव्स नहीं है। इसी तरह से हमें दोनों साइड बनाते जाना है। ऊपर की ओर आएंगे हमारी लीव्स छोटी होती जाएगी। First and last, first, second and third. इसी तरह से आपको सभी लीव्स को बनाना है। ये ऊपर आता है तो हमें छोटी छोटी सी लीव्स को इसमें दो दो स्टेप हमें दो दो स्टेप में बन जाएगी हमारी लीव्स। ठीक है, आपको समझ में आया सभी को लीव्स के बारे में, मैंने लीव्स कैसे ड्रॉ किए। यही लीव्स हमें ये फेदर के अंदर ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो हमारे फेदर को हमें 1-2 सेकंड के लिए थोड़ा ड्राई होने देना है। उसके बाद आप लीव्स ड्रॉ करोगे तो आपकी लीव्स बहुत फिनिशिंग में आएगी और आपकी फेदर और लीव्स जॉइंट नहीं होंगे और मिक्सअप नहीं होगा वो, ठीक है। अब हमें थोड़ा दूर से लेना है। हमने जैसे इसे जॉइंट में यहाँ पर बनाया था, हमें इस तरफ जॉइंट में नहीं बनाना है, हमें थोड़ी दूर बनाना है। हमारे फेदर्स में हमें दूर दूर एक एक लीव्स बनानी है।
पर हमें लीव्स यही वाली बनानी है। इसमें भी हमारे पॉइंट आएंगे, ये पॉइंट हमारे शो करने चाहिए। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा गैप रखना है ताकि हमने जो सेट्स बनाए वो सेट्स भी हमें दिखे। देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा गैप रखना है और लीव्स को छोटी करते जाना है। ठीक है, ऊपर वाली जो लीव्स है हमें इसे खींच लेना है। बस इस तरह से हल्के हाथों से हमें इसे खींच लेना है। ये सभी लीव्स आपको अच्छे से प्रैक्टिस करना है कि लीव्स की आपको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आपको समझ में ना आए तो आप बार बार वीडियो को देखिए, बार बार वीडियो को देखकर आप सीखिए जो भी प्रॉब्लम आपको आए, पर आप गलती मत करना, जो आपसे सही ना बने उसे आप गलती करके गलत मत बनाना। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन में यूज़ होगा। हम पहले इसमें एक आंकड़ा ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, इसमें हमें इसको थोड़ा ठीक कर देना है। ये आंकड़ा हमारा ठीक हो गया है। उसके बाद हमें एक लाइन लेनी है और फिर ये लाइन के ऊपर से हमें हाथ रोकना नहीं है, यहाँ से ही हमें लीव्स ड्रॉ करनी है। देखिए हाथ रोकोगे तो वो लीव्स का शेप चेंज हो जाएगा। यहाँ से लाइन लेनी है, फिर इसके पास से ही लीव्स थोड़ी सी लाइन क्रॉस करनी है और इस तरीके से आपको लीव्स ड्रॉ करनी है और पॉइंट हमारे सभी लीव्स में आएंगे। देखो पतली सी लाइन लेनी है, फिर यहाँ से ही हमें इसे लीव्स जॉइन कर देंगे। इसी तरीके से हमारी सारी लीव्स बनेगी। इस तरह हम छोटी छोटी सी लाइन बनाते जाएंगे और लीव्स भी।
कर कर सिर्फ डॉट करके हमें कंप्लीट करना है स्टेप। ये भी हमारी बहुत डेकोरेशन में हम लोग जब डिज़ाइन बनाते हैं या फिंगर के डिज़ाइन बनाते हैं, या तो हम जब डिज़ाइन स्टार्ट करते हैं, जैसे हमने कोई बंच बनाया है उसके ऊपर हम बंच के, जैसे हम यहाँ फ्लावर बनाया है उसके ऊपर हम ये स्टेप बनाएंगे तो भी ये अच्छा लगेगा। ये सब आपको अभी पता नहीं चलेगा, जब हम डिज़ाइन बनाएंगे तब आपको पता चलेगा। फिर अंदर हमें इसे फिल कर देना है। डिज़ाइन बनाएंगे तब आपको ज़्यादा पता चलेगा कि ये सब लीव्स का हम यूज़ कहाँ कहाँ पर करने वाले हैं। ये सब चीज़ें आपको प्रैक्टिस करके और आपके पास संभाल कर रखना है। जब हम डिज़ाइन ड्रॉ करेंगे तब आपको एक बार फिर से इसको देखने की ज़रूरत पड़ सकती है। अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप एक बार में ही आप बना दोगे। और प्रैक्टिस सभी लोग बहुत अच्छे से कर रहे हैं, सब लोग मुझे पिक्स भेजते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि सब लोग ध्यान से सीख रहे हैं, मन लगा कर सीख रहे हैं। यही मेरे लिए अच्छी बात है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, सब लोग सीख रहे हैं। ठीक है, अब क्या करना है, इसमें हमें छोटी सी लाइन पत्ती ड्रॉ करनी है। नॉर्मल सी मैंने ये पत्ती ड्रॉ की है। अब हमें इसकी जो लाइन ड्रॉ की है उसके बाद से हमें थोड़ी सी थिक लाइन लेनी है। ध्यान रखना है हमारी लाइन के अंदर हमारा कोन नहीं जाना चाहिए, हमारा कोन लाइन के बाहर से ही जाएगा। देख रहे हो, ये ऊपर की ओर लाके हमें पॉइंट खींचना है। ठीक है, फिर नीचे थोड़ी सी लाइन खींच लेनी है। फिर यहाँ पर भी हमें एक छोटी सी पत्ती ड्रॉ करेंगे हम। फिर हमें इसके ऊपर की ओर से लाइन लेनी है। कोन को प्रेशर देना है, अंदर से आपको कोन को थोड़ा प्रेस करना पड़ेगा और इस तरह से। फिर यहाँ पर भी हम छोटी सी पत्ती बनाएंगे, कोन को प्रेशर देना है लाइन की बाहर की ओर से, इस तरह से। आप लोगों को लीव्स बनाने के लिए आपको लोगों को बार बार ये क्लास की वीडियो देखनी पड़ेगी, तभी आप लोगों को उसे परफेक्ट बनेगा, नहीं तो आप लोगों से गलती भी हो सकती है। बीच में बीच में हम ये लाइन करके इसे डॉट्स भी देते हैंगे तो बहुत प्यारी लगती है लीव्स। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है, थोड़ा नीचे की ओर बता देती हूँ।
दिख रहा है ना आप सब? आपको पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद हमारे ऊपर का जो टॉप है, टॉप लाइन के ऊपर हमें एक लीव्स ड्रॉ करनी है। उसके बाद सेम टू सेम हमें उसके बाजू में ड्रॉ करनी है एक लाइन। फिर हमें वो लीव से थोड़ा सा नीचे की ओर हमें रुक जाना है। फिर यहाँ पर हम एक लीव ड्रॉ करेंगे। फिर से हमें एक उसके पास में स्ट्रेट लाइन लेनी है। मैंने आपको फर्स्ट डे लाइन के बारे में सिखाया था। लाइन आप स्ट्रेट ड्रॉ करते आपको आ जाएगी। तो इसी तरह से अब ये सब लीव्स में भी जो लाइन है इसी तरह से आप लाइन ड्रॉ कर पाओगे। अगर आपकी स्ट्रेट लाइन नहीं आएगी तो डायरेक्ट आप लाइन बनाने की कोशिश करोगे, उसमें इतनी लीव्स इतनी प्यारी नहीं लगेगी। लीव्स में स्ट्रेट लाइन आना बहुत ज़रूरी है। अब उसके बाद से ही सेम टू सेम हमें ये लीव्स में हमने जहाँ तक किया है वहीं तक हम इसकी और इस तरफ भी हम लीव्स बनाएंगे। देखिए सेम टू सेम हमें इसकी सामने की ओर बनानी है। फिर इसके बाजू में हम बिल्कुल लाइन लेंगे और इसके बाजू की ओर हम लीव्स बनाएंगे। फिर लाइन लेंगे और बाजू की ओर लाइन लेंगे। आज का हमारा गार्डन वाला वीडियो सभी को कैसा लगा? <laughs> आज के वीडियो में हमने पेड़ पौधे ही बहुत सारे हमने उगा दिए आज। ठीक है, इस तरह से हमें इसे फील कर देना है। लाइव कंप्लीट होने के बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा, आज का हमारा गार्डन वाला वीडियो आपको कैसा लगा और कौन-कौन ये सारे पेड़ पौधे उगाने वाला है बाद में। <laughs> सभी को पेड़ पौधे उगाकर मुझे बताना है।
ठीक है। और जो लोगों ने अभी तक मेरा इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है वो फॉलो कर लीजिए। मैं उस पर भी अब धीरे धीरे डिज़ाइंस बनाना स्टार्ट करूँगी और कभी कभी हम इंस्टाग्राम पर भी लाइव आके मैं क्लासेस चलाऊँगी। अगर वहाँ पर भी मैं न्यू न्यू पेटल्स के फ्लावर के बंचेस ऐसा कुछ भी मैं नया नया वहाँ पर भी सिखाने वाली हूँ। तो आप लोग ने अभी तक फॉलो नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे इंस्टाग्राम I follow कर देना। अगर आपको लिंक के लिए मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने दी हुई है। अब जहाँ पर क्लास 3 लिखा हुआ है वो आप क्लिक करोगे ना, उसके नीचे बॉक्स आएगा, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगी। मेरी फेसबुक इंस्टाग्राम सभी लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है, ये लीव्स हमारी बन गई। उसके बाद हमारी लीव्स की जो कॉर्नर है वहाँ पर हमें एक छोटे छोटे से डॉट्स रखना है ऐसे। मनीषा गुरबानी, बहुत अच्छा लगा मैम, सच में सीखने को मिला। एडवांस में happy birthday, thank you so much. बस आप लोग ऐसे मन लगा कर सीखोगे तो आप सभी को बहुत अच्छे से सारे डिज़ाइंस आ जाएगी। Thank you so much Syeda Zakia. ठीक है, ये हमारी लीव्स हो गई। उसके बाद हमें छोटी छोटी लीव्स भी हमें बनानी होती है। हम छोटे डिज़ाइन बनाते हैं तो उसमें छोटी छोटी लीव्स का भी इस्तेमाल होता है। तो हम कैसे बनाएंगे, हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है, फिर हमें इस तरह से लीव्स बनानी है, फिर हमें छोटी सी अंदर लाइन ड्रॉ कर देनी है और बाहर की ओर से थोड़ी सी थिक लेनी है, छोटी सी लाइन ड्रॉ करनी है, फिर इस तरह से हमें लीव ड्रॉ करनी है। इस तरह से हम लीव ड्रॉ करेंगे। ये छोटी छोटी लीव्स भी हमारी बहुत यूज़ होती है, इसलिए ये सब भी आप छोटा छोटा काम भी ध्यान से सीखिएगा। Thank you so much Ruhina, माशाल्लाह बहुत अच्छा सिखाता। Thank you so much, thank you so much Hina Khan. ठीक है, ये लीव्स हमने ड्रॉ कर ली। इसी तरह से हम छोटी छोटी लीव्स हमने जो ऊपर बनाई है वो भी उस तरीके से भी मैं आपको बता देती हूँ। पॉइंट खींच के थोड़ा सा खींचना है, फिर लाइन लेनी है, फिर इसे खींचना है, फिर लाइन लेनी है, फिर इसे खींचना है, छोटी सी लाइन लेके इसे खींचना है।
इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट लीव्स भी ड्रॉ कर सकते हो। वो भी हमारी डिज़ाइन में हम बनाते हैं तब बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद ये लीव्स के ऊपर से हम एक पेड़ भी बनाते हैं, वो भी बहुत प्यारा लगता है डिज़ाइन में। वो फिंगर में भी बना सकते हो और हाथ में भी यूज़ होता है वो भी मैं आपको बता देती हूँ किस तरीके से बनाना है आपको वो पेड़। उसमें हम हार्ट वाली लीव्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए मैं किस तरह से बना रही हूँ, आप मेरी लाइनिंग ध्यान से देखना। ठीक है, सबसे पहले हमें फर्स्ट स्टेप यहाँ पर लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, हार्ट कैसे बनाना है, एक पत्ती ली और उसके बाद से दूसरी पत्ती, ये हमारा बन गया हार्ट। ठीक है, फिर दूसरी लाइन हमें इसके पास से यहाँ पर स्टार्ट करनी है। फिर एक पत्ती ली हमने, उसके बाद से हमारी दूसरी पत्ती। आप देख रहे हो कितना प्यारा हार्ट लग रहा है। और हार्ट बनाना बहुत ही सिंपल तरीका है ये। हार्ट आपको सिर्फ एक पत्ती खींचनी है और उसके पास से ही आपको दूसरी जॉइन कर देनी है, तो हमारा प्यारा सा हार्ट बन जाएगा। हैप्पी पे thank you so much. जो जो बर्थडे विश करा है सभी को thank you so much. उसके बाद हमारी ये लाइन और यहाँ से खींचेंगे और यहाँ से, देखिए इसी तरह हमें एक के अंदर से एक, इस तरह से हमें जहाँ से भी हमें लाइन लेनी हो वहाँ से हम इसमें ले सकते हैं और जॉइन करके हम एक प्यारा सा हार्ट वाला पौधा बनाएंगे, पेड़ बनाएंगे। देखिए इस तरीके से जब हम ये आप लोग सबके हाथ में भी एक बार ट्राई करना, बहुत ही प्यारा लगता है बनने के बाद। ये डिज़ाइंस मैं ब्राइडल में भी यूज़ करती हूँ, बहुत अच्छी लगती है बनाने पर। और कलर आने के बाद भी इस डिज़ाइन का गेटअप बहुत ही अच्छा आता है। आप लोगों को भी एक बार ट्राई करना। काफ़ी सिंपल तरीका है, हमें जिस तरफ से खींचना उस तरफ खींचना है। जैसे हमारे पेड़ में अलग अलग डालियाँ होती है, अलग अलग तरह से अलग अलग डाली होती है। आप देख रहे हो डालियाँ कोई किसी भी एक तरफ नहीं होती है, डाली कभी इस तरफ जाती होती है तो कोई डाली इस तरफ जाती होती है। तो हमें भी इसी तरह से बनाना है।
छोटी छोटी भी बीच में हमारी स्पेस ज़्यादा हो तो हम ऐसा बना सकते हैं। देखिए ठीक है, ये बन जाए, ये हमारा पेड़ बन गया। उसके बाद आपको बीच की ओर में ऐसे लाइट लाइट से डॉट्स रखना है। ये बनाने के बाद तो आपके हाथ का गेटअप भी मस्त आएगा। आप एक बार बना कर देखिएगा, फिर आप मुझे बताइएगा कि कैसा बना। ये सब लीव्स मैंने आपको आज जो भी सिखाई है सब ट्रेंडिंग के हिसाब से न्यू जो भी है वही सब सिखाया है। और आगे भी जो भी ट्रेंड के हिसाब से नया नया आता रहेगा वो हम क्लास में इंक्लूड करते जाएंगे। जो भी मुझे आएगा वो सभी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी, वो सभी चीज़ें आपको भी आ जाएंगी और आप लोग भी मेहंदी में यूज़ कर सकते हो आपके कस्टमर्स के हाथ में। और जो सीख रहा है वो भी अच्छी तरह आगे बढ़ जाएगा, उसे भी अच्छा अच्छा सीखने मिलेगा ट्रेंड के हिसाब से जो भी चल रहा है। तो बहुत बार ऐसा होता है कि क्लास हम कर लेते हैं पर 6 मंथ बाद डिज़ाइन चेंज हो जाती है। हमने जो सीखा होता है उससे बिल्कुल ऑपोजिट डिज़ाइन आ जाती है 6 मंथ में। तो जो भी मेहंदी लगाना सीख जाए उनको हमेशा ये बात ध्यान रखनी है कि आपको मेहंदी लगाना आ गया तो आपको प्रैक्टिस नहीं छोड़नी है, आपको सोशल मीडिया पर देखते रहना है कौन सी नई नई डिज़ाइंस आ रही है, ट्रेंड के हिसाब से क्या चल रहा है, वो तरीके से आपको न्यू ट्रेंड से ही बनाना है। ऐसा नहीं है आपको एक तरह की डिज़ाइन आ गई है आप तब हर बार वही डिज़ाइन ड्रॉ करोगे सभी के हाथों में। मेहंदी में एक तरह की डिज़ाइन हमारे डिपेंड नहीं होती है। मेहंदी के डिज़ाइन 6 मंथ होते हैं, 1 ईयर होते हैं, हमारे डिज़ाइन चेंज हो जाती है, कुछ ना कुछ नया नया ड्रॉ नया नया आता रहता है। और मेहंदी आर्टिस्ट जो भी है, प्रोफेशनल आर्टिस्ट, सब लोग अलग अलग आप सोच रहे होंगे डिज़ाइन कहाँ से लाते हैं। जैसे आपके घरों में चादर हो तो चादर पे आप देखना कि कोई अच्छे अच्छे से फ्लावर उस पर ड्रॉ किए हो, या तो आपकी घर की टाइल्स हो उस पर आप देखना नए नए ऐसे फ्लावर्स हो। ये सारी चीज़ें हमें देखनी है और वहाँ पर भी हमें कुछ नया लगे तो वो हमें मेहंदी में इंक्लूड करके ड्रॉ करना है, क्योंकि सारे मेहंदी आर्टिस्ट ऐसा ही करते हैं। मैं खुद भी ऐसा ही करती हूँ। आप अलग अलग कहीं भी आप न्यू डिज़ाइन आप देखो, ज़रूरी नहीं है कि वो डिज़ाइन मेहंदी की ही हो, कि आप किसी के मेहंदी के हाथों में बनी हुई देखो तो ही हम वो डिज़ाइन मेहंदी में यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आपको कहीं भी चादर या टाइल्स या कोई भी आप कोई ड्रेस ख़रीदते हो उसमें अच्छे से फ्लावर्स के डिज़ाइन है तो वही डिज़ाइन आप मेहंदी में ट्राई कीजिए। तो वो बहुत इस तरह से आप करोगे तो आप नया नया सीखते जाओगे और आपको भी नया नया बनाने की समझ पड़ती जाएगी कि हमें नया नया कैसे बनाना है। ठीक है, ये आप देख रहे हो हमारा पेड़ रेडी हो गया है। कैसा लगा आपको पेड़? <laughs> सबसे प्याज की लीव्स में सबसे प्यारा पेड़ आपको यही लगेगा, है ना। हमारा प्यारा सा पौधा हार्ट वाला। देखिए मैं आपको बताती हूँ, सारी लीव्स हमने बनाई है आज की, वो दिख रहा है ना सबको ठीक से। देखिए ये आज की हमारी सारी लीव्स हैं। शेख शाकिर शेख इतना अच्छा सिखाते हो, मुझे इंटरेस्ट होने लगता है। जी आपको इंटरेस्ट से ही सीखना है, अगर आप लोग इंटरेस्ट से सीखोगे तो ही आपको सीखने में मज़ा आएगा और नया नया मैं जो भी सिखाऊंगी वो आपको समझ में भी आएगा। ठीक है, अब हम एक और लास्ट लीव मैं आपको बता देती हूँ, एक और leave. Tanzila Sirkar, thank you so much दुआएं देने के लिए। बस आप लोग ऐसे ही मुझे दुआएं देते रहिए। देखिए इसमें मैं लीव्स ड्रॉ कर रही हूँ, लाइन ली और फिर यहाँ से भी मैं ऐसे लीव्स ड्रॉ करूँगी। ठीक है, फिर सेकंड लीव हमें इसके पास से लेनी है इस तरह से। फिर यहाँ से लेके हमें स्ट्रेट पोर्शन देना है। फिर यहाँ से हम थोड़ी सी छोटी लीव्स कर देंगे। देखिए मैं किस तरह से ड्रॉ कर रही हूँ। और लास्ट लीव लेंगे, थोड़ी बड़ी आएगी। देखिए मैंने किस तरह से ली है। स्टार्टिंग की दो लीव्स मैंने थोड़ी बड़ी ली है, उसके बाद की भी थोड़ी सिमिलर ही लेनी है, ज़्यादा छोटी नहीं लेनी है। जब थर्ड लीव्स लेते हैं वो हमें थोड़ी सी छोटी लेनी है और लास्ट हमें जो कॉर्नर पे जो हमें लीव्स देनी है वो लीव्स हमें थोड़ी सी वो देखना है आपको दोनों तरफ से खुली है। देखिए पतली नहीं होनी चाहिए लीव्स, थोड़ी सी दोनों तरफ से इस टाइप